Hello everyone, welcome to your own channel knowledge Ka Funda. दोस्तों, रोचक जानकारियों के साथ मैं आप सभी का स्वागत करता हूं और आज हम बात करेंगे passport के बारे में। दोस्तों, passport के बारे में आप सभी जानते होंगे और आप सबको बखूबी पता होगा कि अगर एक देश से दूसरे देश में आपको यात्रा करनी है तो आपको passport की आवश्यकता पड़ेगी। लेकिन दोस्तों, आप passport के बारे में कितना कुछ जानते हैं, इसी को आज हम आपके ज्ञान को बढ़ाने के लिए passport के बारे में कुछ ऐसी बातें बताने जा रहे हैं जो कि शायद ही कुछ लोगों को पता होंगी। तो चलिए आइए शुरुआत करते हैं चर्चे की। और आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन दबा दीजिए, जिससे कि आपके सामने ऐसे ही लगातार रोचक बातें आती रहें। तो हम बात कर रहे हैं लाल रंग के passport की। मतलब अगर किसी भी कंट्री का passport रेड है तो इसका क्या मतलब है। जैसा कि आप अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया के passport के बारे में आप जानते होंगे कि भारत का passport ब्लू कलर का होता है। तो हर एक कंट्री के जो Passports होते हैं, उनके जो कलर्स होते हैं, वो किसी न किसी खास वजह से होते हैं। आइए उन्हीं की बात हम करते हैं। तो जितने भी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, जो यूरोपीय देश हैं, वे लाल रंग का passport इस्तेमाल करते हैं। इसमें फ्रांस, रूस, पोलैंड, नीदरलैंड, रोमानिया, जर्मनी, इन सब देशों को शामिल किया जा सकता है। इसके अलावा अगर चीन की बात करें तो चीन में भी लाल रंग का ही passport जारी किया जाता है और इसके पीछे एक इतिहास को माना जाता है। तो माना जाता है कि जिन देशों में साम्यवादी इतिहास रहा है या जहां अभी भी साम्यवादी व्यवस्था है, ऐसे ज़्यादातर देश लाल रंग के passport का ही प्रयोग करते हैं। इसका मतलब अगर आप किसी भी कंट्री के passport को रेड कलर का देख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि वहाँ पर साम्यवादी सरकार या साम्यवादी व्यवस्था कायम है या कभी यहाँ पर साम्यवादी व्यवस्था थी। आइए अब बात करते हैं दूसरे रंग के passport की। तो अगर किसी भी कंट्री का passport हरे रंग का है, अर्थात ग्रीन कलर का passport है, तो इसका क्या मतलब है? तो जितने भी अधिकतर इस्लामी कंट्रीज़ हैं वे सभी ग्रीन कलर के passport का प्रयोग करती हैं, जिसमें पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, सऊदी अरब और मोरक्को जैसे देश शामिल हैं। आप जानते होंगे कि इस्लाम धर्म में हरे रंग को पवित्र माना जाता है और इसीलिए यहाँ पर जारी होने वाले Passports के कलर भी ग्रीन कलर के ही होते हैं। इसके अलावा वहाँ अगर कुछ बात करें अफ्रीकन कंट्रीज़ की, तो जो अफ्रीकी देश होते हैं वहाँ पर भी ऐसे passport चलते हैं, जहाँ सरकार के द्वारा नागरिकों के लिए हरे रंग का passport जारी किया जाता है। ऐसी कुछ अफ्रीकन कंट्रीज़ भी हैं क्योंकि वहाँ पर भी इस्लामिक प्रभुत्व ज़्यादा है। इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर बुर्किना फासो हो गया, नाइजीरिया हो गया, नाइजर हो गया, आइवरी कोस्ट हो गए, ये सब जो देश हैं ये भी हरे रंग के passport का ही प्रयोग करते हैं। और इन देशों में हरे रंग को प्रकृति और जीवन का प्रतीक माना जाता है, इसीलिए हरे रंग को यहाँ पर एक खास वैल्यू देते हुए हरे रंग के passport का प्रयोग किया जाता है। बात करते हैं नीले रंग के passport की, जैसे कि भारत का है, तो इसके पीछे क्या कारण है आइए सब समझते हैं। तो इसे शांति का प्रतीक कहते हैं या फिर इसको हम नई दुनिया का प्रतीक भी मानते हैं। भारत समेत कई उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया जैसे जो देश हैं वे नीले रंग के passport का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा अगर बात करें अफगानिस्तान और फिजी जैसे देश के passport भी हल्के नीले रंग के होते हैं। आपको पता हो ना हो, लेकिन ये जानकारी आपको लेना चाहिए कि भारत में नागरिकों के passport का रंग नीला होता है, जबकि जो राजनयिक होते हैं उनके passport का रंग लाल होता है और सरकार के जो कुछ प्रतिनिधि होते हैं इनके passport का रंग सफ़ेद होता है। तो आपको ये बात बिल्कुल भी नहीं पता रही होगी, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ कि भारत में तीन रंग के passport चलते हैं, नीले रंग का, लाल रंग का और सफ़ेद रंग का। तो दोस्तों उम्मीद है ये सारी जानकारियाँ आपको पसंद आ रही होंगी। अगर ऐसा है तो प्लीज़ आप प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, साथ ही साथ लाइक बटन और शेयर करते चलिए। अब बात कर रहे हैं हम काले रंग के passport की। काले रंग की passport की बात करें तो कुछ अफ्रीकन कंट्रीज हैं जैसे कि Zambia, Botswana, Burundi, Angola, Gabon, Congo, माल मलावी, ये सभी जो कंट्रीज हैं यहाँ पर passport ब्लैक कलर के होते हैं। न्यूजीलैंड के नागरिकों के पास भी काले रंग का passport होता है, क्योंकि यहाँ पर राष्ट्रीय रंग ही काला है, इसलिए यहाँ पर काले रंग का प्रयोग किया जाता है। तो that's all for today. You can subscribe this channel and please share, comment and like on this video. Thank you very much.